Hello friends, welcome to the channel Masters of Botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह। इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं टेरिडोफाइट का जनरल कैरेक्टरिस्टिक। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स सभी के लिए उतना ही इम्पोर्टेंट होता है पढ़ना जितना कि आप किसी भी फाइलम का वो पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन। देखिए, क्लासिफिकेशन हमें आइडिया देता है कि हम जो भी उसके अंदर चीज़ है, मतलब जो भी उसके अंदर कंटेंट है, उसको कैसे जो है डिवाइड करके देख सकते हैं। क्योंकि इसी में अगर आप टेरिडोफाइटा में देखेंगे, अभी आपको मैं आगे बताऊंगा कि कैसे इसमें Ferns हैं, Ferns एलीज हैं। अभी आप नहीं जानते होंगे, मैं लेक्चर के बीच में आपको बता दूंगा क्या होते हैं। फिर भी क्लासिफिकेशन, उसके बाद जनरल कैरेक्टर आता है। जनरल कैरेक्टर पढ़ने के बाद आपको पूरा आइडिया आ जाता है कि कैसे उस प्लांट के ग्रुप का कैरेक्टर क्या क्या है जो उसी में पाया जाता है। हो हो सकता है कि उनका ओवरलैपिंग कैरेक्टर हो इस दूसरे से, पर वो सारे मेंबर्स का फीचर होता है जो उसमें होते हैं। तो ये टेरिडोफाइटा का जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, ये सारे सेलिएंट फीचर्स हैं, हम उनके बात करेंगे जिसे जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स आप कह सकते हैं। अब यहाँ पे मेन प्लांट बॉडी क्या होता है जब Pteridophytes का हम बात कर रहे हैं, ठीक है। Pteridophytes आपको पता है, सबसे पहले आपको सिंपलेस्ट ग्रुप मिलता है Algae और फंजाई, उसके बाद आपको मिलता है ब्रायोफाइट, ठीक है। ब्रायोफाइट के बारे में आप पढ़ते हैं, ब्रायोफाइट थोड़ा सा आपको इजी पड़ता है, वहाँ पे हिपैटिसी, एंथोसिरोटी और ब्राइडी के कुछ मेंबर्स हैं, ये सारी चीज़ें थी। उसके बाद टेरिडोफाइटा आता है। टेरिडोफाइटा जिम्नोस्पर्म थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है, उसके बाद एंजियोस्पर्म आपको इजी लगता है। तो आज हम बात करेंगे टेरिडोफाइट से। यहाँ पे प्लांट बॉडी जो होता है स्पोरोफिटिक होता है। Okay, sporophytic main plant body होता है। देखिए, किसी भी जो प्लांट के लाइफ में दोनों चीज़ें होती हैं, गैमेटोफिटिक फेज और स्पोरोफिटिक फेज दोनों होती है, लेकिन बात होती है कौन लॉन्गर ड्यूरेशन तक रहता है, कौन अच्छे से आपको दिखता है। तो इससे पहले जैसे आपको ब्रायोफाइट पढ़ाया गया, ब्रायोफाइटा में क्या होता है, मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफिटिक होता है। Gametophytic means haploid. Okay, main plant body क्या होता है, हैप्लॉइड होता है। स्पोरोफिटिक फेज थोड़ा सा होता है जो डिप्लॉइड होता है। लेकिन टेरिडोफाइटा में क्या होता है, मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक होता है, जो इसको ब्रायोफाइटा से इसी कैरेक्टर में आप डिफरेंट, ये एक डिफरेंशिएटिंग कैरेक्टर है। ओके, जो क्या होता है, which is nutritionally independent of the gametophyte. ये दोनों जो अभी आपने मैं, मैंने आपको बताया, ये दोनों इसको ब्रायोफाइट से अलग बनाते हैं कि इसका मेन प्लांट बॉडी यहाँ पे स्पोरोफिटिक होता है, ब्रायोफाइट में गैमेटोफिटिक होगा, और यहाँ पे जो स्पोरोफाइट होगा वो न्यूट्रिशनली इंडिपेंडेंट होता है गैमेटोफाइट का, मतलब वो गैमेटोफाइट से न्यूट्रिशन नहीं लेता है। वही ब्रायोफाइट में आपने क्या देखा था, जो स्पोरोफाइट था थोड़ा सा वो डिपेंडेंट था गैमेटोफाइट पे, मतलब गैमेटोफाइट पे ही ग्रो करता है और उसी से न्यूट्रिशन लेता है। ये आप फोटो देखिए, इसमें जो ग्रीन एरो है वो शो कर रहा है आपका स्पोरोफाइट। ये एक्चुअली क्या है, एक ब्रायोफाइटा है। ओके, यहाँ पे जो ग्रीन एरो है ये शो कर रहा है स्पोरोफाइट, ये ऊपर, और जो ब्लैक है ये गैमेटोफाइट। नीचे क्या है गैमेटोफाइट, जो आपको लीफी लीफी स्ट्रक्चर दिख रहा है, और उसी पे ग्रो करता है आपका स्पोरोफाइट। ओके, तो यहाँ पे गैमेटोफिटिक स्टेज है, स्पोरोफिटिक स्टेज है, स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पे डिपेंडेंट है ब्रायोफाइटा में। लेकिन यहाँ पे Pteridophytes में ऐसा नहीं होता। यहाँ पे जो मेन प्लांट बॉडी है स्पोरोफिटिक होती है और वो न्यूट्रिशन इंडिपेंडेंट होता है, मीन्स वो अलग ग्रो करता है ज़मीन पे। ओके, और क्या होता है जनरली हर्बेशियस होता है, हर्बेशियस होगा ज़्यादा, ठीक है, वुडी नहीं होगा ज़्यादा, और डिफ्रेंशिएटेड रहता है। जो स्पोरोफाइट रहता है वो डिफ्रेंशिएटेड रहता है रूट, स्टेम और वहाँ पे लीव्स में। अब लेकिन रूट पे पहले आता है, रूट जो होता है एडवेंटिशियस होता है। मैंने आपको एंजियोस्पर्म वाले उसमें बताया था, अगर आपने लेक्चर नहीं देखा हो तो आई का बटन क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको दिखेगा। ओके, तो एडवेंटिशियस और टैप रूट में क्या डिफरेंस होता है? टैप रूट जो होता है, जो आपका देखते हैं आप, पहला जो मेन रेडिकल निकलता है वहाँ से जो रूट बनता है उसको टैप रूट बोलते हैं। अगर वो मेन रूट नहीं होता, वो अबॉर्ट हो जाता है, अलग सारे रूट निकलते हैं, तो वो एडवेंटिशियस कहलाते हैं। तो Pteridophytes में जो रूट होता है वो एडवेंटिशियस ही होता है। वहीं अगर हम बात करें स्टेम का, तो यहाँ पे मैंने बोला जो स्पोरोफिटिक फेज रहता है वो डिफ्रेंशिएटेड रहता है रूट, स्टेम और लीफ में। रूट जो होता है वो एडवेंटिशियस होता है, वह जो स्टेम होता है वो भी होता है यहाँ पे Pteridophytes में, लेकिन ब्रांचिंग क्या होती है यहाँ पे मोनोपोडियल या डाइकोटोमस ब्रांचिंग होती है। और एक ख़ास बात है कि ब्रांचेस जो होते हैं वो एराइज नहीं करते हैं लीफ के एक्सिल से। आपने देखा होगा एंजियोस्पर्म में जो ब्रांच शूट निकलता है, ब्रांच का बड निकलता है, वो लीफ के एक्सिल से निकलता है, लेकिन टेरिडोफाइट में ऐसा नहीं होता है। वहाँ का जो ब्रांचेस रहते हैं वो लीफ के एक्सिल से नहीं निकलते हैं, जैसा कि लिखा है as in the spore spermatophyte. Spermatophyte मतलब सीड प्लांट्स, कौन कौन से आते हैं, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। वहाँ पे लीफ के एक्सिल से ब्रांच निकलता है, लेकिन टेरिडोफाइट में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, स्टेम का मैंने आपको ब्रांचिंग बताया, मोनोपोडियल और डाइकोटोमस, ये है उसका एग्जांपल आप देख सकते हैं। यहाँ पे लेफ्ट में है मोनोपोडियल, राइट में है सिम्पोडियल। पहले एरो का मीनिंग जान लीजिए, जो नीचे आप देख रहे हैं ब्लू का मीन्स है, ब्लू एरो शो कर रहा है यहाँ पे मेन प्लांट एक्सिस को और रेड वाले ब्रांचेस को। मोनोपोडियल में आप देखेंगे जब प्लांट ग्रो करता है, स्पोरोफाइट ग्रो करता है, तो वो ऊपर की तरफ एक मेन एक्सिस जाता है और जो यहाँ पे ब्रांचेस निकलने होते हैं वो लेफ्ट और राइट निकलते हैं। लेकिन सिम्पोडियल में अगर आप देखेंगे तो जो मेन एक्सिस होता है वो जाता है, कुछ दूर ग्रो करता है, फिर वहाँ पर कुछ निकलेगा, मतलब वो अबॉर्ट हो जाता है मेन एक्सिस, फिर साइड लैटरल, अ, स्टेम निकलेगा जो ऊपर जाता है, फिर वो अबॉर्ट हो जाएगा, फिर उससे एक ब्रांच निकलेगा, मतलब मेन स्टेम ऐसे ब्रांचिंग करता हुआ, अम, जाता है। और फिर जो लैटरल ब्रांचेस होते हैं वो अलग से निकलते हैं। मोनोपोडियल में एक मेन जो एक्सिस रहता है वो कंटिन्यू रहता है, लेकिन सिम्पोडियल में आप देखेंगे वो टर्मिनेट हो जाता है, फिर उसका एक्सिस जो होता है मेन एक्सिस बगल से निकलता है, वो भी अबॉर्ट होगा, फिर ऐसे बगल से निकलता हुआ ऐसे, तो इसको सिम्पोडियल बोलेंगे और लेफ्ट वाले को मोनोपोडियल बोलेंगे। तो यही है आपका, जो मैंने आपको बताया, अ, ब्रांचिंग का पैटर्न स्टेम का। तो ये टेरिडोफाइट में पाया जाता है, मोनोपोडियल और डाइकोटोम्यूस। ओके, सेकंड पे आते हैं, मोस्टली ये टेरेस्ट्रियल होते हैं Pteridophytes. जैसे आपको, अ, जैसे ब्रायोफाइट आपने देखा था, मोस्टली वो क्या होते हैं, एम्फीबियस होते हैं, मतलब जहाँ पे वाटर वाटर रहेगा वो वहीं पे ग्रो करते हैं। लेकिन अगर Pteridophytes की बात करें तो ये Bryophytes से थोड़ा सा आगे हैं, ये टेरेस्ट्रियल प्लेसेस पे आपको ज़्यादा मिलेंगे, ज़मीन पे आपको ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन कहाँ पे मिलेंगे, मॉइस्चर वाले जगह पे, जहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा रहता है और शेडी प्लेसेस पे, छाएदार जगहों पे ज़्यादा ग्रो करते हैं। कुछ इसमें एक्वेटिक भी हैं, जैसे एजोला है, आइसोइड्स है, मार्सिलिया है, Salvinia है। ओके, ये सारे क्या हैं, एक्वेटिक हैं। एजोला आपने देखा होगा, वो क्या है, टेरिडोफाइट है। ओके, और कुछ इसमें जीरोफाइट्स भी हैं। अगर लाइफ साइकिल की बात करें तो क्या होता है लाइफ हिस्ट्री, तो इनमें एनुअल्स होते हैं। एनुअल्स मतलब जो एक ही साल के अंदर अपना पूरा लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेते हैं एक साल में, वो क्या होते हैं, एजोला है, Salvinia है। वहीं इसमें कुछ कुछ प्लांट जो है पेरेनियल्स भी हैं। पेरेनियल्स मतलब जो आ, एक साल से ज़्यादा तक रहते हैं, उनका लाइफ साइकिल एक साल से ज़्यादा तक चलता है, जैसे एंजियोप्टेरिस हुआ, आसमुंडा हुआ। लीव्स की अगर हम बात करें, आपको मैंने बताया मेन प्लांट बॉडी के बारे में, स्टेम के बारे में, रूट के बारे में, आ, फिर उनका हैबिटेट बताया कि टेरेस्ट्रियल होते हैं, कुछ एक्वेटिक और कुछ जीरोफाइट्स भी होते हैं। फिर मैंने बताया एनुअल्स और पेरेनियल्स होते हैं। अब लीफ की बात कर लेते हैं, तो लीफ यहाँ पे आपको स्केली मिलता है। स्मॉल जो स्केली होगा वो क्या होगा, स्मॉल होगा और सेसाइल होगा। जैसे स्केली लीफ आपको मिलेंगे इक्विसीटम में और स्मॉल और सेसाइल लीफ आपको मिलेगा लाइकोपोडियम और Selaginella में। वहीं दूसरी तरफ लार्ज पेटियोलेटेड और कंपाउंड लीफ भी मिलता है Ferns पे। मैंने यहाँ पे हैश का मार्क लगाया है, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, वो ज़्यादा डिटेल्ड है। क्यों मैंने ऐसे बोला कि यहाँ पे लीफ जो होता है एक तरफ स्केली स्मॉल सेसाइल होता है और दूसरी तरफ लार्ज पेटियोलेटेड कंपाउंड होता है। दो मेन टाइप के लीफ होते हैं Pteridophytes में, और इसी के बेसिस पे हम Pteridophytes को दो में डिवाइड कर सकते हैं। एक माइक्रोफिलस वही है स्केली, स्मॉल सेसाइल। माइक्रोफिलस मतलब सिंपल लीफ होगा, सिंगल वेंड होगा। और ये जो लीफ होते हैं ये लीफ गैप नहीं बनाते हैं स्टील में। मैं आपको स्टीलर सिस्टम पढ़ाऊंगा, अभी यही ध्यान रखिए, यही याद रखिए कि ये लीफ गैप नहीं बनाते हैं स्टील में। ओके, सिंपल वाले। इसके एग्जांपल है माइक्रोफिलस, इक्विसीटम, लाइकोपोडियम, Selaginella. ये माइक्रोफिलस होते हैं, मीन्स इसके लीफ बहुत छोटे छोटे होते हैं। वहीं दूसरी तरफ इसमें मेगाफिलस भी मेंबर्स पाए जाते हैं, जहाँ पे कंपाउंड लीफ आपको मिलेगा। कंपाउंड का मतलब आप समझ रहे हैं, ओके, कि उसमें इंसिजन होगा, जैसे मैंने आपको एंजियोस्पर्म में आपको पढ़ाया था। ओके, लीफ अगर आपने नहीं देता है तो नहीं देखा है तो आई का बटन क्लिक कीजिए और आपको एंजियोस्पर्म का लीफ मैंने पढ़ाया है, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें लीफ के बारे में जानने का मौका मिलेगा। ओके, कंपाउंड लीफ होता है जहाँ पे कॉम्प्लेक्स वेन्स होते हैं वहाँ पे, और यहाँ पे क्या होता है, जो लीफ होता है वो लीफ गैप फॉर्म करता है स्टील में। इसका एग्जाम्पल क्या है मेगाफिलस का? Pteris, ड्रैप Pteris और लैट्स्ट्रिया। ओके, अब देखिए माइक्रोफिलस को आ, हम बोलते हैं फर्न एलीज और मेगाफिलस को बोलते हैं Ferns. इसलिए जो मेगाफिलस होते हैं, कंपाउंड लीफ जिसमें पाया जाता है, उनको हम Ferns बोलते हैं। आपने पढ़ा होगा टेरिडोफाइटा में Ferns और फर्न एलीज होते हैं। फर्न हम किसे बोलते हैं? जो ऐसे मेगाफिलस वाले होते हैं उन्हें फर्न बोला जाता है। ओके, जिसके बेसिस पे पूरा टेरिडोफाइट ही अलग किया गया। और माइक्रोफिलस मतलब वो टेरिडोफाइटा में तो रखे गए हैं, पर एक्चुअली उनका लीफ जो होता है छोटा छोटा होता है, स्केल टाइप का या बहुत छोटा होता है। तो होप कि आपको माइक्रोफिलस और मेगाफिलस समझ में आया। अब नेक्स्ट चलते हैं, आई एक इसमें प्लांट है Salvinia, वहाँ पे क्या होता है, लीफ जो होता है वो मॉडिफाइड होता है एडवेंटिशियस रूट में। मतलब आप देखेंगे जो लीफ होता है उसका वो एडवेंटिशियस रूट में मॉडिफाइड रहता है। इसका मैंने फ़ोटो भी खींचा है, ये है Salvinia, ये नीचे का पोर्शन है। जब आप नीचे ऐसे पलट के देखेंगे तो ऐसा ऐसा आपको स्ट्रक्चर दिखेगा। ये एक्चुअली क्या है, एडवेंटिशियस रूट है। ओके, और इसको जब हाई मैग्निफिकेशन में आप देखेंगे तो बहुत सुंदर ये दिखता है। ये ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो नीचे नीचे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आप किसी एक स्ट्रक्चर पे ध्यान दीजिए, उसी को यहाँ पे मैंने मैग्नीफाई किया है, देखेंगे बहुत खूबसूरत ये दिखता है उसके अंदर। ओके, Salvinia का ये एडवेंटिशियस रूट है। तो ये हो गया। तो आप इस पिक्चर से याद रखिएगा, ये Salvinia है और Salvinia में ही ये एडवेंटिशियस रूट पे मॉडिफाई होता है। अब बात करेंगे नेक्स्ट स्टील। स्टील किसे बोलते हैं? जो देखिए कोई भी प्लांट होता है, ब्रायोफाइट में आप देखे थे कि वहाँ पे स्टील नहीं होता, मीन्स जाइलम फ्लोएम नहीं होता, तो उसका जो वो होता है गैमेटोफाइट वैसे ही रहता है। लेकिन हम यहाँ पे बात स्पोरोफाइट की कर रहे हैं। स्पोरोफाइट में जो होता है, यहाँ पे आपको Pteridophytes में स्टील मिलेगा, मीन्स जाइलम फ्लोएम रहता है, और जाइलम का जाइलम और फ्लोएम का अरेंजमेंट होता है अलग अलग, उसके बेसिस पे हम अलग अलग उसको कैटेगराइज कर सकते हैं स्टील को। ठीक है, स्टील किसे बोलेंगे? वैस्कुलर सिलेंडर पे, जहाँ पे जाइलम और फ्लोएम होता है, और उसको उसके जाइलम और फ्लोएम का अरेंजमेंट अलग अलग तरीके से हो सकते हैं, उसके बेसिस पे डिफरेंट टाइप के स्टील होते हैं, जो हम डिस्कस करेंगे आगे आने वाले वीडियो में।
और फिर बात कर लेते हैं next, root stem has well developed vascular system. जो मैं बात कर रहा था, यहाँ पे रूट और स्टेम में वेल डेवलप्ड वैस्कुलर सिस्टम होता है। लेकिन ध्यान देने वाली चीज़ है, मतलब वैस्कुलर सिस्टम का क्या मतलब हो गया, जाइलम और फ्लोएम। ध्यान देने वाली चीज़ है कि वेसल्स यहाँ पे जाइलम में नहीं होते हैं, जाइलम में केवल ट्रैकीड्स होते हैं। ओके, वेसल्स जो है आप जानते हैं एडवांस फीचर है, ये एंजियोस्पर्म में ही ये पाया जाता है, कुछ जिम्नोस्पर्म में ही। और यहाँ पे लोअर में आप देखेंगे टेरिडोफाइटा में यहाँ पे केवल जो जाइलम होता है केवल ट्रैकीड्स का बना होता है। वहीं एंजियोस्पर्म में जाइलम ट्रैकीड्स और वेसल्स दोनों का बना होता है, लेकिन टेरिडोफाइटा में केवल ट्रैकीड्स ही रहते हैं, वेसल्स एब्सेंट होते हैं। लेकिन कुछ मेंबर यहाँ पे एक्सेप्ट मैंने लिखा है इक्विसीटम और Selaginella, यहाँ पे आपको वेसल्स भी मिलेंगे जाइलम में। वहीं बात करें फ्लोएम का, तो फ्लोएम जो होता है वहाँ से कंपेनियन सेल जो होता है वहाँ पे एब्सेंट होता है, केवल सीव सेल्स ही पाए जाते हैं। ओके, अब ये भी एडवांस फीचर है। सीव सेल जो होता है प्रिमिटिव फीचर है, कंपेनियन सेल एडवांस फीचर। आपको एंजियोस्पर्म में क्या मिलेगा, फ्लोएम जो बना होता है वो कंपेनियन सेल और सीव सेल्स दोनों का बना होता है। लेकिन जिम्नोस्पर्म और टेरिडोफाइटा में आप देखेंगे केवल और केवल सीव सेल्स का फ्लोएम बना हुआ होता है। लेकिन कुछ मेंबर में जिम्नोस्पर्म में भी और टेरिडोफाइटा में, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है एक्सेप्ट इक्विसीटम अर्वेंस और इक्विसीटम जाइगेंटियम, इन दोनों में क्या मिलता है, कंपेनियन सेल भी मिलता है। तो यूनिक फीचर्स जानते हैं आप, पूछा जाता है, यूनिक फीचर्स आपको याद रखने चाहिए। सेकंड बात करेंगे, ये तो ये हो गया आपका जाइलम और फ्लोएम की बात। सेकंड बात करेंगे सेकेंडरी ग्रोथ का, जो किससे होता है आपको पता है, कैम्बियम से। लेकिन यहाँ पे कैम्बियम होता है एब्सेंट, इसीलिए यहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ भी एब्सेंट होता है टेरिडोफाइट में। लेकिन कुछ प्लांट में कौन कौन से, जैसे बॉट्रिकियम हो गया और आइसोइड्स में, वहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ भी होता है। ये तो Salvinia का हो गया। नेक्स्ट बात करेंगे रिप्रोडक्शन की। यहाँ पे जो Pteridophytes होते हैं वो रिप्रोड्यूस किससे होते हैं, स्पोर्स से। ओके, स्पोर्स कहाँ पे बनते हैं, वो बनते हैं स्पोरेंजिया में। Plants reproduce by spores produce in sporangia. Sporangia जो होता है borne on ventral surface of leaf. अब जो यहाँ पे लीफ पाया जाता है टेरिडोफाइट में, उसके वेंट्रल सरफेस पे स्पोरेंजिया बनते हैं जिनमें स्पोर्स डेवलप होता है। लेकिन in some a fertile spike arise from axil of leaf bearing sporangia. कुछ में जैसे ऑफियोग्लॉसम है, वहाँ पे लीफ का जो एक्सिल होता है वहाँ से एक फर्टाइल स्पाइक अराइज होता है जिसपे स्पोरेंजिया लगा हुआ होता है। और कुछ में इन सम कालाइन, कुछ कुछ पे स्टेम पे ही ग्रो करता है, जैसे साइलोटम में आप देखेंगे। In some specialised structures sporocarp present. कुछ कुछ प्लांट में एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर होता है जिसपे स्पोरेंजिया होता है, उसको स्पोरोकार्प बोलते हैं। वो आपको कहाँ पे मिलेगा, जैसे एग्जांपल के तौर पे मार्सिलिया में आपको मिलेगा। अब यहाँ पे जैसे स्पोर की बात हो गई, स्पोर स्पोरेंजिया में डेवलप होता है। स्पोरेंजिया या तो लीफ के वेंट्रल सरफेस पे वो करता है, ग्रो करता है, या तो आ, किसी एक्सिल में होगा फर्टाइल स्पाइक जैसे ऑफियोग्लॉसम में, कभी कभी स्टेम पे होता है जैसे साइलोटम में, कभी कभी स्पेशलाइज स्ट्रक्चर जैसे स्पोरोकार्प है उसमें होता है जैसे मार्सिलिया में देखने को मिलता है। अब स्पोर की बात कर लें तो प्लांट जो होता है होमोस्पोरस या हेट्रोस्पोरस हो सकता है। होमोस्पोरस मतलब जब प्लांट एक ही टाइप के सिमिलर टाइप के स्पोर डेवलप करे। हेट्रोस्पोरस का मतलब है जो प्लांट अलग अलग स्पोर डेवलप करते हैं, छोटे और बड़े। छोटे वाले क्या होंगे, मेल स्पोर, और बड़े वाले फीमेल स्पोर। तो प्लांट होमोस्पोरस, कुछ प्लांट होमोस्पोरस हैं, उसके एग्जांपल आप याद रखेंगे एडिएंटम, ड्रायोप्टेरिस, लाइकोपोडियम, Pteris. और कुछ प्लांट हेट्रोस्पोरस होते हैं, एग्जांपल के तौर पे एजोला, आइसोइड्स, मार्सिलिया, Salvinia और Selaginella, ये सारे प्लांट्स हेट्रोस्पोरस हैं। Okay, leaves bearing sporangia known as sporophylls. अब मैंने आपको बताया कि लीफ के नीचे तो स्पोरेंजिया होता है, तो ऐसे लीव्स जहाँ पे जो बियर करते हैं स्पोरेंजिया को उन्हें स्पोरोफिल्स बोला जाता है। माइक्रोस्पोरेंजिया जैसे जो बियरिंग लीव्स हैं उन्हें माइक्रोस्पोरोफिल बोलते हैं, और megasporangia bearing leaves known as megasporophyll. ये जो हेट्रोस्पोरस प्लांट होते हैं उनमें आप देखेंगे कि आ, मेल और फीमेल के लिए अलग अलग स्पोरेंजिया बनता है। मेल का मतलब माइक्रोस्पोरेंजिया, उसमें मेल स्पोर्स बनेंगे, और मेगास्पोरेंजिया जहाँ पे फीमेल स्पोर्स बनेंगे। माइक्रोस्पोरेंजिया जो बीयरिंग लीफ होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, माइक्रोस्पोरोफिल, और फीमेल वाले को मेगास्पोरोफिल। ओके, अब बात करते हैं स्पोरेंजिया के डेवलपमेंट का। यहाँ पे देखिए द डेवलपमेंट ऑफ स्पोरेंजिया में भी यूस्पोरेंजिएट लेप्ट और लेप्टोस्पोरेंजिएट, जो मैंने दोनों रेड में लिखा है। तो स्पोरेंजिया के डेवलपमेंट के बेसिस पे भी इसे दो भागों में बांटा जाता है। कुछ मेंबर यूस्पोरेंजिएट होते हैं, कुछ लेप्टोस्पोरेंजिएट होते हैं। यूस्पोरेंजिएट किसे बोलेंगे, जब स्पोरेंजिया का डेवलपमेंट एक से ज़्यादा सेल से होता है, मीन्स ग्रुप ऑफ सेल से होता है, उन्हें यूस्पोरेंजिएट बोल देंगे बोलते हैं। और अगर स्पोरेंजिया का डेवलपमेंट केवल एक सिंगल सेल से होता है तो उसे क्या बोल देंगे, leptosporangiate type of sporangia development. तो ये अलग अलग मेंबर हैं, कुछ स्पोरेंजिएट टाइप के हैं, कुछ लेप्टोस्पोरेंजिएट टाइप के हैं। अब बात करें स्पोरोफिल का। अब जो स्पोरोफिल्स होते हैं, मीन्स ऐसे लीफ जो स्पोर को बियर करते हैं, वो या तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेंगे, जैसे एडिएंटम और Pteris में आप देखेंगे जो स्पोरोफिल्स होते रहे हैं वो पूरे प्लांट में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं। लेकिन कुछ कुछ प्लांट में जैसे इक्विसीटम या Selaginella है, वहाँ पे आप देखेंगे कि ये कौन से एस्ट्रोबिलाई में एग्रीगेटेड रहते हैं, वहाँ पे अपेक्स में। ओके, अब next sporangia are aggregated in cluster. अब ये जो स्पोरें ये तो स्पोरोफिल्स की बात हुई, इससे पहले जो मैंने बताया स्पोरोफिल या तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं, मींस स्पोर बीयरिंग लीव या तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं या कंजस्टेड रहते हैं। सेकंड बात करते हैं स्पोरेंजिया का। जो स्पोरोफिल्स पे स्पोरेंजिया पाया जाता है वो भी या तो अलग अलग रहते हैं या क्लस्टर में वो रहते हैं, एग्रीगेटेड रहते हैं, जिन्हें सोराई बोला जाता है। ओके, अब सोराई भी ये जो होता है known as sori in some that may be simple, graded और मिक्स। ये सोराई भी या तो सिंपल हो सकता है या तो ग्रेडेड या मिक्स। ये कब बोलते हैं सिंपल सोरस, कब बोलते हैं? इसमें जो होता है सभी स्पोरेंजिया एक साथ अपीयर होते हैं, सभी एक साथ ग्रो करते हैं और मैच्योर भी सेम टाइम पे होते हैं। लेकिन ग्रेडेड वाले में क्या है, ग्रेडेशन होता है। ओके, जो उसका प्रॉक्सिमल पार्ट होता है वहाँ पे आप देखेंगे इमेच्योर होगा स्पोरेंजिया, और जो डिस्टल पार्ट होगा वो मैच्योर वाला होगा। वही मिक्स टाइप में ये सारे मिक्स रहते हैं, मैच्योर और इमेच्योर। नेक्स्ट बात करते हैं स्पोर ऑन जर्मिनेशन। जो अब देखिए जो स्पोरेंजिया स्पोर सारा का बात हो गया, अब स्पोर जो निकलेगा स्पोरेंजिया से, माइक्रोस्पोर होगा या मेगास्पोर जो भी होगा, स्पोर जो होता है जर्मिनेशन पे वो गैमेटोफिटिक जनरेशन को जन्म देता है। अभी हमने क्या बात की, ये सारी बातें अभी स्पोरोफिटिक फेज की थी जो हम बात कर रहे थे, root, stem, leaf, sporangia bearing, sporophylls, ये सारे। ओके, वो कहाँ पे होगा, स्पोरोफिटिक पे होगा। पर जब स्पो-, स्पोरेंजिया से स्पोर निकलेगा तो स्पोर क्या करता है आगे, गैमेटोफिटिक फेज बनाता है, और यहाँ पे उसको क्या बोलते हैं, प्रोथैलस बोला जाता है, which is monos, monoecious in homosporous species and dioecious in heterosporous species. अब जो आपका ये गैमेटोफाइट होगा, जो प्रोथैलस आपको स्पोर से ग्रो करेगा, वो कह रहा है मोनोशियस होगा होमोस्पोरस स्पीसीज में और डाइसियस होगा हेटेरोस्पोरस स्पीसीज। मतलब ऐसे प्लांट जो होमोस्पोरस होते हैं, मतलब एक ही साइज के स्पोर्स बनाते हैं, ठीक है, वो मोनोशियस होते हैं। मतलब वो जो गैमेटोफाइट बनाएंगे, गैमेटोफाइट पे मेल और फीमेल जो वहाँ पे होगा, आर्चिगोनिया एंथ्रीडिया उसमें डेवलप करता है गैमेटोफाइट पे, वो वहीं एक ही, अ, उस पे पाया जाएगा, एक ही गैमेटोफाइट पे। लेकिन जो हेटेरोस्पोरस स्पीसीज होते हैं, मतलब मेल स्पोर और फीमेल स्पोर अलग-अलग बनाते हैं, ठीक है, वो मेल स्पोर जो ग्रो करेगा उस पे क्या होगा, एंथ्रीडिया ही रहेगा केवल, और जो फीमेल गैमेटोफाइट रहेगा वहाँ पे आर्चिगोनिया ही रहेगा केवल। ओके, इन होम नेक्स्ट पे चलते हैं। In homosporous development of gametophyte is exosporic. अब कहता है जो होमोस्पोरस डेवलपमेंट होता है गैमेटोफाइट का, मतलब ऐसे प्लांट जहाँ पे होमोस्पोरस बनते हैं, ठीक है, वहाँ पे जो गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होगा वो एक्सोस्पोरिक होता है। मतलब गैमेटोफाइट डेवलप होगा जो स्पोर का होता है, स्पोर का वॉल, उसके आउटसाइड गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होता है। लेकिन हेटेरोस्पोरस जो प्लांट होते हैं उनमें इंडोस्पोरिक गैमेटोफाइटिक डेवलपमेंट होता है, मीन्स गैमेटोफाइट डेवलप होगा inside the spore wall. Next चलते हैं। अब यहाँ पे जब सेक्स ऑर्गन होंगे गैमेटोफाइट पे, एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया जिसे बोलते हैं, वो प्रोजेक्टिंग या एम्बेडेड टाइप का हो सकता है। मतलब या तो गैमेटोफाइट के अंदर ही रहता है वो, या तो उससे प्रोजेक्ट होके निकला रहेगा बाहर, और ये मल्टी सेलुलर होगा और जैकेटेड होगा। मल्टी सेलुलर का मतलब आप समझते हैं, जैकेटेड मतलब एक जैकेट उसको कवर किए हुए रहेगा। अब antheridia have single layer jacket with short और नो स्टॉक। अब जो होता है आपका एंथ्रीडिया मेल सेक्स ऑर्गन है, वो सिंगल लेयर जैकेट से कवर रहेगा और वहाँ पे स्टॉक जो होता है शॉर्ट होता है या नहीं होता है। वेर एज आर्चिगोनिया जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है वो क्या होता है, हैव नेक, वहाँ पे नेक होता है और वेंटर होता है। नेक जो होता है वो चार वर्टिकल रोज सेल्स के बना होता, सेल्स से बना होता है और ईच रोज में दो से दो से छः सेल्स होते हैं और हो गया आपका वेंटर। अब नेक में नेक कैनाल सेल्स होते हैं जो कि वरी करता है, एक से चौदह तक नेक कैनाल सेल्स हो सकते हैं। अब बात करेंगे एंथो एंथेरोजॉइड्स का, जो आपको एंथ्रीडिया से निकलता है। समझ लीजिए आप स्पर्मेटोजॉइड्स या स्पर्म आप इसे बोल सकते हैं, वो बाईफ्लैजिलेट होता है या मल्टीफ्लैजिलेट होगा। मल्टीफ्लैजिलेट किस में होता है? मोस्टली Ferns में, ओके, जिनके मेगाफिलस स्ट्रक्चर होता है। अब एक चीज़ नेक्स्ट बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वाटर यहाँ भी नेसेसरी होता है फर्टिलाइजेशन के लिए। मतलब अगर वाटर नहीं है तो इनका फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता है। जैसे Bryophytes में भी वाटर था नेसेसरी फर्टिलाइजेशन के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं जाइगोट। जाइगोट को और क्या बोलते हैं? Mother cell of sporophytic generation. अब देखिए जो गैमेटोफाइट, देखिए पहले आप पीछे आप स्टोरी पे जाएंगे तो स्पोर, स्पोरेंजिया से स्पोर निकला, स्पोर डेवलप किया, गैमेटोफाइट बनाया, प्रोथैलस, उस पर एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया निकलेंगे, एंथ्रीडिया से, एंथ्रीडिया से मेल स्पर्म निकलेगा और आर्चिगोनिया में आपका एग होगा, दोनों फर्टिलाइज करेंगे, उसके बाद जाइगोट बनेगा। जाइगोट को स्पोरोफिटिक जनरेशन का मदर सेल बोलते हैं। जाइगोट क्या होगा, वो आगे उसका डिवीजन होता है, या तो क्या होता है form by fertilization undergoes holoblastic development और meroblastic development to form embryo. Zygote आगे चल के एम्ब्रियो बनाता है। कैसे? दो टाइप से बना सकता है, या तो होलोब्लास्टिक डेवलपमेंट है जहाँ पे पूरे जाइगोट का डिवीजन होता है, या तो मीरोब्लास्टिक डेवलपमेंट से, मतलब पूरे जाइगोट का नहीं, जाइगोट के सम पार्ट जो है डिवीजन में पार्ट लेते हैं और वो एम्ब्रियो बनाएंगे। तो दो टाइप का। अब जो होता है एम्ब्रियो जो बना वो जल्द ही डेवलप होगा नए स्पोरोफाइट में। स्पोरोफाइट का मतलब diploid, two N generation, okay. Gametophyte का मतलब हैप्लॉइड, ठीक, ये हो गया। अब वो स्पोरोफाइट में हो गया। अब देखिए Pteridophytes जो होता है वो शो करते हैं हेट्रोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। मतलब हेट्रोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन किसे बोलते हैं? जहां पे दो अलग-अलग टाइप के स्ट्रक्चर बने, एक गैमेटोफाइट एक स्पोरोफाइट, और दोनों एक दूसरे से अलग हो, ओके। तो ये हो गया सारा, एंड हो गया यहाँ पे। ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। और एक चीज़, जो ये टर्म है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ये सबसे पहले हॉफमिस्टर ने अठारह सौ इक्यावन में मॉसेज और फर्न के लिए ही अप्लाई किया था, जो आप अभी एल्गी में पढ़ते हैं, फंजाई में पढ़ते हैं, ठीक है, होमोमॉर्फिक या हेटेरोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ये पहले हॉफमेस्टर ने ही दिया था। ओके, तो ये खत्म हो गया। सारी चीज़ें आप याद रखिएगा, मैंने अच्छे से आपको फ़ोटोज़ वोटोज़ से पढ़ा पढ़ाया सारा, जो चीज़ें ना समझ में आया हो आप कमेंट करके मुझसे फिर से पूछ सकते हैं। बाकी सारे कैरेक्टर इजी हैं, बस आपको ध्यान रखना है। ओके, तो ये हो गया आपका यहाँ पे लेक्चर समाप्त। तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए आप। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जब भी मैं कोई नया वीडियो डालता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जाता है कि इस चैनल ने भी एक नया वीडियो डाला है, तो आपको चीज़ें ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। ओके, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने प्रीवियस जो वीडियोस हैं Lower botany पे बहुत सारे वीडियोस सबका लिंक डाला हुआ है, तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर देखिए और इम्पॉर्टेंट उसमें वीडियोस जो आपको अच्छा लगे वो ज़रूर देखिए, तैयारी करते रहिए। नेक्स्ट मैं आपसे मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ इसी चैनल पे, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching this video.